मद्यप्रदेश के क्रिशी मंद्री कमल पटेल का जोधपूर में गरम जोशी और आत्मियता के साथ स्वागत किया गया दिल्ली से जोधपूर के लिए रवाना होने से पूर कमल पटेल ने केंद्रिय पेट्रोलियम मंद्री धर्मेंदर प्रदान से मुलाकात कर मध्यप्रदेश की 25 कृषी उपजमंडियों में पेट्रोल गम खोलने को लेकर चर्चा की मध्यप्रदेश के कृषी मंतरी कमल पटेल के जोधपूर पहुँचने की सूशना मिलते ही बड़ी संक्या में भाजपा कारेकरता और पार्टी नेता विमानतल पर पहुच गए जोधपूर में होई सौअगत के बाद कृषी मंतरी कमल पटेल ने विमानतल पर मीडिया से चर्चा में कहा की मत्यप्रदेश में किसानों के कल्याण के लिए प्रभभावी योजना को अमल में लाया गया है जिससे उन्हें आत्म निर्भार और स्मृद्ध बनाने में मदद मिलेगी कमल पटेल ने बताया कि मत्यप्रदेश में करेशी उपज मंडियों को स्मार्ट बनाई जाएगा 21 तारिक को मैंने दिल्ली में पेटोलियम मंतरी स्री धर्मिन प्रधांजी से भेट की और उनसे मंद्यप्रदेश में मंडिया और किसानों के खेतों में क्या सुविदा दे सकते हैं उसमें चर्चा की मैंने उनको सुझाओ दिया कि हमारी मंडिया किसानों को सुविदा होगी अच्छा मार्केट मिलेगा और वो तदकाल सहमत हो गया और उनके पीएस को धर्देशित किया कि किर्शी मंत्री मत्यप्रदेश के कमल पुड़िजिस बैट के चर्चा करें और शुरू में 25 पेट्रों उन्होंने कहा कि हम वाइलेट पूजेट मे यह उसके बाद पर रिसमाज अच्छा मिला तो उसको पूरे प्रदेश में उसको खळाएं यह बहुत अच्छा प्रस्तावता मेरा क्योंकि किसान मंदी में आता है और मंदी में आकर जब अपना माल बेजता जो वापस जाता है तो उसी समय वहीं डिजल जलवाकर और अप अच्छी मुनमत्ता का विज अच्छी मुनमत्ता को खाद अच्छी कुनमत्ता के दवाई हैं वड़ी मरी कंपनियों के हैं हम उनको उपलब्ध कराएंगे वहीं खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिट नारट टीवी को सबस्क्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबा आना ना भूले